Hello student, today we will discuss class 8 math NCERT exercise 11.1 question number 3. ठीक है, here is question is the shape of a garden is rectangular in the middle. मतलब यहाँ पे आपका एक गार्डन है जिसका शेप कैसा है, रेक्टेंगुलर है इन द मिडल, यानी कि बीचों बीच जो है आपका रेक्टेंगुलर शेप है और semi circular at the end, और इसके एंड में कैसा है उसका शेप है, सेमी सर्कुलर है। ठीक है, तो आपको करना बताना क्या है, क्वेश्चन क्या है, what is the question. The question is find the area and perimeter of this garden. आपको बताना है इस गार्डन की एरिया क्या है और इस गार्डन का पेरीमीटर क्या है। तो चलिए हम लोग first, first of all we will discuss the area of the garden. So let us see कैसे हम लोग निकालेंगे, पहले ये देखिए how we will find the area of this, uh, is this garden. First you will see the, uh, picture. अगर आप पिक्चर ध्यान से देखें तो ये आपका रेक्टेंगल शेप है। ठीक है, तो what is the length of this rectangular shape. अगर हम इसकी बात करें, यहाँ से यहाँ तक की बात करें तो क्या होगा लेंथ, और इसका यहाँ पे अगर बेस देखा जाए तो उसका बेस तो आपका यहाँ से, अगर इसका हम सॉरी ब्रेथ देखें तो ब्रेथ आपका कितना होगा, सेवन है, सेवन मीटर दिया हुआ है। ठीक है, और अगर इसके एंड की तरफ देखें तो ये हमारा क्या है, सेमी सर्कुलर है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, डायमीटर, क्या हो जाएगा, डायमीटर। तो डायमीटर का हाफ हमारा क्या हो जाएगा, रेडियस होगा, तो इसका रेडियस कितना हो जाएगा, डायमीटर का half seven by two, seven by two, यहाँ से यहाँ तक आपका सेवन बाई टू हो जाएगा। ठीक है, अगर ये सेवन बाई टू है तो ये भी आपका लेंथ कितना हो जाएगा, सेवन बाई टू, कितना हो जाएगा, सेवन बाई टू ये भी होगा, और ये भी आपका कितना हो जाएगा, सेवन बाई टू। ठीक है, तो कहने का मतलब आपको क्या करना है, इस टोटल ट्वेंटी में से इधर का सेवन बाई टू माइनस कर दीजिए, इधर का भी सेवन बाई टू माइनस कर दीजिए, तो इसकी लेंथ हमारी निकल जाएगी, है ना। और हमारा इसका ब्रेथ तो हमको मालूम है, इसका ब्रेथ हमारा कितना है आपका दिया हुआ है, ये सेवन मीटर के इक्विवेलेंट है। ठीक है, तो चलिए इसका हम लोग लेंथ निकालते हैं। यहाँ लेंथ आपका देखिए निकला भी हुआ है, ट्वेंटी, टोटल ट्वेंटी है, तो इधर से भी हम, अ, सेवन बाई टू हमने माइनस किया, यानी थ्री पॉइंट फाइव माइनस किया, और इधर से भी हमने three point two seven by two को माइनस किया, यानी थ्री पॉइंट फाइव को, तो दोनों प्लस करके इसको आप माइनस कर देंगे तो हमारा ये टोटल कितना आ जाएगा, ट्वेंटी में से सेवन गया, ट्वेंटी में से सेवन गया, आपका कितना बचा, आपका थर्टीन मीटर आ जाएगा, यानी कि आपका लेंथ आपका कितना हो गया, थर्टीन मीटर हो गया। ठीक है, तो इस तरह से हमको रेक्टेंगल का लेंथ मिल गया आपका थर्टीन मीटर, और इसका ब्रेथ हमारा कितना मिल गया, सेवन मीटर मिल गया, ठीक है। चलिए तो फाइंड आउट करते हैं कैसे हम लोग निकालेंगे इसका एरिया। पहले हम लोग इस रेक्टेंगल का एरिया ले लेंगे। रेक्टेंगल का एरिया क्या हो जाएगा हमारा, लेंथ इंटू ब्रेथ, और सेमी सर्कुलर यानी सेमी सर्कुलर का हमारा क्या हो जाएगा, area of half, area of circle हमारा पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। तो area of area of semi circle यानी pi r square upon two. चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं, इसको करते हैं, सॉल्व करते हैं हम लोग यहाँ से। तो area of area of garden क्या हो जाएगा हमारा, गार्डन इक्वल टू हो जाएगा हमारा, यानी area of rectangle, area of rectangle plus area of two half semi circle, half semi circle. Area of rectangle हमारा क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ। अब देखिए area of half semi circle यानी से एरिया ऑफ हमारा हाफ सेमी सर्कल यानी एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, और हाफ सर्कल का क्या हो जाएगा, pi r square upon two हो जाएगा। और कितने आ, कितने आपके हाफ हैं, कितने आप यहाँ हाफ है, टू है, एक तो हमारा ये वाला हो गया और एक ये, यानी कि टू हाफ एरिया है ना। तो यानी कि ये आपका टू से मल्टीप्लाई हमने कर दिया, टू से टू चला गया तो ये हो गया, ठीक है। चलिए हम लोग इसकी वैल्यू रख देते हैं फटाफट, क्या होगा इसका, इसका लेंथ हमारा कितना दिया हुआ है, थर्टीन मीटर। तो यहाँ पे लिख दीजिए, यहाँ पर एरिया क्या हो गया आपका थर्टीन, और बेस, बेस आपका ब्रेथ, सॉरी ब्रेथ कितना दिया है आपका सेवन है, तो इधर सेवन हो गया, प्लस पाई, पाई की वैल्यू हमारी कितनी हो गई, पाई, पाई की वैल्यू हमारी कितनी हो गई ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, और आर, आर देखिए आपका रेडियस आपका कितना हो जाएगा सेवन अपॉन टू, ये आपका टोटल है, इसका हाफ सेवन, सेवन है टोटल, तो सेवन का हाफ कितना हो जाएगा सेवन अपॉन टू, यानी कि seven upon two, r square है तो seven upon two, seven upon two, इसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं। एक सेवन से आपका एक सेवन गायब हो गया, ठीक है, एक टू से हमने ये काट दिया तो अलेवन आ गया, और इसको पूरा मल्टीप्लाई, इसको सॉल्व कर लीजिए। थर्टीन सेवन जा कितना हो गया आपका ninety one plus eleven seven जा कितना हो गया आपका सेवेंटी सेवन अपॉन टू, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, कितना हो जाएगा, इसको काट दीजिए, टू थ्री जा सिक्स बचा वन, टू एट जा सिक्सटीन, है ना, टू एट जा सिक्सटीन, वन बचा आपका टू पॉइंट, फिर आपका वन बचा, यानी फिर आपका वन कैरी वन जीरो हो जाएगा, तो टू फाइव जा टेन, यानी कि थर्टी। अब इसको जोड़ दीजिए, अब ninety one point zero plus thirty eight point five जोड़ दिया तो कितना आ गया आपका फाइव हो गया, और ये आपका हो गया नाइन हो गया, और नाइन थ्री ट्वेल्व, यानी कि one twenty nine point five. इसको हमने जोड़ने पर कितना आ गया आपका area one twenty nine point five आ गया मीटर। ये आपका क्या है, मीटर स्क्वायर हो गया, ठीक है। सो आप यहाँ लिख सकते हैं area of garden, area of garden क्या हो जाएगा आपका one twenty nine point five metre square. चलिए अब हम लोग निकालते हैं perimeter of garden. Perimeter of garden क्या होगा। अब चलिए पिक्चर को ध्यान से देखिए, तो सबसे पहले यहाँ पे हमारा इसके perimeter of garden means what क्या हुआ आपका, यानी कि इस टोटल बाउंड्री आपको निकालना है। क्या निकालना है इसका, टोटल बाउंड्री, मतलब आपका देखिए जैसे यानी इसका ये निकालना है, और अगर यानी कि इसको देखें यानी कि टू हमारे इसका ये लेंथ यानी वन एल, ये एल, ये एक लेंथ इसको निकाल देना है, एक ये लेंथ ये, और ये हमारा प्लस ये निकालना है, हमारा टू हाफ सेमी सर्कल का निकालना है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग निकाल लेंगे, यानी कि टू लेंथ निकाल लेंगे plus area of two half sorry perimeter of two half semi circle. तो चलिए ऐसे निकाल लेते हैं, तो क्या हो जाएगा हमारा, पहले तो ये टू लेंथ हो गया यानी टू एल हो गया, length into length two L हो गया, plus semi circle, two half semi circle मतलब क्या होता है, uh, ये आपका हो गया आपका सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल क्या होता है, two pi, two pi r, तो इसका हाफ कितना हो जाएगा, two pi r upon two, ये हो गया, यानी हाफ हो गया। अब दो टू है आपका, इसलिए टू से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो टू से हमने मल्टीप्लाई कर दिया, टू से टू हमारा क्रॉस हो गया, तो क्या हो जाएगा हमारा ये two length plus two pi r, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो यानी टू इंटू लेंथ हमारा कितना है, ये थर्टीन दिया है, plus two into pi, pi कितना दिया है हमारा ट्वेंटी टू अपॉन सेवन दिया है, और आर रेडियस हमारा कितना है सेवन अपॉन टू है। तो ये आपका सेवन से सेवन क्रॉस हो गया, इधर टू से टू क्रॉस हो गया। चलिए तो इसको सॉल्व कर लिया, थर्टीन टू जा हमारा कितना हो गया ट्वेंटी सिक्स हो गया, प्लस ये हमारा कितना हो गया ट्वेंटी टू, तो ये आपका कितना हो जाएगा फोर्टी एट मीटर, यानी कि पेरीमीटर ऑफ गार्डन आपका क्या हो गया Perimeter of garden, perimeter of garden is equal to 48 meter. Okay, I hope you will understand. Please like, subscribe and share my channel. Okay, thank you.